22 तारीख को cm yogi adityanath की बढ़ेगी टेंशन। rakesh tikait का बड़ा ऐलान, आ रहा हूं लखनऊ। cm yogi से rakesh tikait ने पूछा, स्वागत नहीं करोगे? बीते कुछ दिन पहले cm yogi adityanath ने कहा था, आंदोलनकारी नेताओं को लखनऊ और दिल्ली में फर्क समझना चाहिए। दिल्ली देश की राजधानी है और लखनऊ राज्य की राजधानी है, ये महसूस करना होगा। किसान यहाँ आएंगे तो उनका स्वागत होगा। यही नहीं, cm yogi adityanath ने चेतावनी भरे लहजे में कहा था कि अगर कानून का खिलवाड़ होगा तो उसका उसी तरीके से स्वागत होगा, जिसके बाद से मानो किसान नेताओं का आक्रोश सातवें आसमान पर आ गया। rakesh tikait ने कहा कि 22 तारीख को लखनऊ आ रहा हूं, स्वागत की तैयारी कर लो। बताते चले, 3 कृषि कानून को लेकर करीब एक साल से आंदोलन कर रहे किसान नेताओं ने अब लखनऊ पर चढ़ाई करने का ऐलान किया है। भारतीय किसान यूनियन के नेता rakesh tikait ने कहा है कि 22 नवंबर को लखनऊ आ रहा हूं, सरकार उनके स्वागत का इंतजाम कर ले। ठीक 2 दिन पहले 9 नवंबर को rakesh tikait ने ट्वीट कर कहा था कि ऐतिहासिक होगी लखनऊ में 22 तारीख को किसान महापंचायत। किसान महापंचायत किसान विरोधी सरकार और 3 काले कानून के विरोध में आखिरी ताबूत साबित होगी और पूर्वांचल में तेज होगा अन्नदाताओं का आंदोलन। एक निजी चैनल से बातचीत में उन्होंने कहा कि वो राजनीति से दूर रहते हैं, उन्होंने राजनीति नहीं की है, वो केवल अपनी बात सरकार को बताना चाहते हैं। किसानों के आपसी फूट पर उन्होंने कहा कि किसान हैं, इसका टेम्परेचर काफ़ी हाई होता है, 200 डिग्री टेम्परेचर है, ये आपसी कुनबा है, यहाँ चलता रहता है। तो वहीं टिकैत के विरोध में बीजेपी की ओर से बीजेपी किसान मोर्चा 16 से 30 नवंबर के बीच में पूरे उत्तर प्रदेश में अपनी ट्रैक्टर रैली निकालने जा रही है। इसकी शुरुआत भी पूर्वांचल के मऊ से होगी। इसमें किसान के लिए सरकार के कामों को गिनाया जाएगा और किसानों के हित में सरकार ने अभी तक क्या किया है इसको बताया जाएगा। दरअसल पूर्वांचल इस बार उत्तर प्रदेश की सियासत में अहम भूमिका निभाने वाला है। इससे पहले अखिलेश यादव, ओम प्रकाश राजभर की महापंचायत से राजनीति में भूचाल आया था। अब उसी सरजमीन से भाजपा भी rakesh tikait को टक्कर देने की योजना बना रही है। किसान ट्रैक्टर रैली निकालकर किसानों को संदेश देना चाहेगी। देखना दिलचस्प होगा कि rakesh tikait के साथ किसान होंगे या बीजेपी सरकार की उपलब्धियों को समझने के बाद सरकार का समर्थन किसान करेगा। ये तो आने वाला वक्त ही तय करेगा।